अगर आपकी भी ये प्रॉब्लम है कि आखिर हम एक्सरसाइज करें तो कब करें क्योंकि हमारे पास तो इतना ज्यादा समय होता नहीं है ठकान बहुत ज्यादा रहती है क्योंकि काम इतने सारे हैं इतनी ज्यादा खास जगे भी नहीं है एक्सरसाइज करने की तो फिर कैसे व पर लेते लेते ही और एक्षीज की एक और सबसे बड़ी खास बात है कि हर कोई कर सकता है कोई और आपको सी बाठार है कि आपको सब्सक्राइब अब नहीं आंगे करने लग में करते हैं सीधा समय को बता ईने वाले हूं मैं आपको थोड़ी थोड़ी प्रक्टिस करके बताऊंगी बार में आपको इन एक्सराज को पूरा पूरा कम्प्लीट करना होगा तो चले देखते हैं इन एक्सराज को अगर आपको यह वीडियो पसंद आए चैनल पर पहली बाज जुर रहे हैं फैर्श तो आप चैनल को इस तरीके से अपने हिप्स के पास ला जकते हैं इजली दौनों हाथों को हम क्या करेंगे अपने हिप्स के नीचे लगा लेंगे जब आप अपने दौनों हाथों को हिप्स के नीचे लगाएंगे तो यह अपका पेट कए जाए जाएगा तो यहां पर आपको अच्छी रखना है दूर दूर नहीं रखना है नहीं तो आप exercise अच्छे से कर नहीं पाएंगे इस तरह किसी ठीक है यह करना है यह तो मैं आपको पूर अच्छे से टेर वार प्रक्टिस करके बता देती हूं वान टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवल एट नाइन तैन यह आपके थाई के फैट को रिडूस करेंगी आपके बैली फैट को रिडूस करेंगी अगर आपके हिपर फैट है तो आपका हिप का फैट भी रिडूस होगा पूरा लोगर बोडिफैट के लिए बहुत अच्छी इसको आपको आराम से करना है कम से कम थर्टी से लेकर फोर्टी बार और इसके लगाने हैं आपको बैट पर लेटे लेटे ही टू से लेकर थ्री से ओके नेक्स्ट एक्सेसाज के लिए आपको क्या करना है दोनों हातों को आराम से अपने बैट पर रख दीजे इस तरीके से पोजीशन हमें अपने पैरों की तरीके से रखना है बस अपने इस से उपर की तरफ उठाना है ध्यान कर रखना है पैर आपके खुले होना चाहिए पैरों को बंद नहीं करना है ठीक है अगर आप अपने पैरों को खोल कर exercise करेंगे तो आपको double फायदा मिलेगा आपका पेट अच्छे से तेजी से कम होगा थाई का fat reduce होगा आपका hip का fat जाएगा और यह पूरा हिस्सा ठीक है यहां से लेकर यहां तक आपका shape में आएगा तो इस तरीके से आपको इस exercise को करना है ठीक है टैन बढ़ देहिए one two धीरे धीरे करना है इसको जल्दी जल्दी नहीं three four five six seven अगर आपको इस तरीके से करने में problem हो रहे है तो थोड़ा सा अपने इस exercise को आप support दे सकते eight nine ten अगर आपको परेशानी नहीं है तो आराम से अपने हाथों को रख कर ही फिर आपको करना है इसको भी आपको कम से कम twenty five करना ही करना है और इसके भी आपको लगानी है फ्रेंड three seven अब देखिए जो हमारी next step है उसके लिए आपको क्या करना है सबसे पहले हमें पैरों को मोड कर ही लेटना है और इस exercise में हम अपनी upper body को भी अच्छे से work कराने वाले है तो दौनों हाथों को सबसे पहले उपर की तरफ लाईए इस तरीके से और अब आपको क्या करना है एक इसरे हाथ को उपर की तरफ ले दाना है इससे आपको टच करना है अगर आपको टच करने में परेशा नहीं हो रही है तो आप यहाँ पर touch कर सकते हैं, ठीक है, यह देखे, one, two, three, four, five, six, seven, eight, इसको आप थोड़ा सा जल्दी जल्दी भी कर सकते हैं, इस देखे, nine, ten, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, इस exercise में आपकी पूरी वाड़ी एक साथ वर्क करती है, आपका तेजी से fat burn होता है, आपकी weight loss में भी बहुत ज्यादा help होगी, जब आप इस exercise को करेंगी न फैस्स, तो थोड़ा सा जल्दी जल्दी करने की कोशिश करें, बहुत जल्दी नहीं, थोड़ा सा नॉर्मल करेंगे, एक दीन, दो दिन के बाद थोड़ी से अपने speed बढ़ा दीजे, ताकि आपका तेजी से fat burn होना start हो जाए, अब देखते हैं अपनी हम next exercise, सबसे पहले इसी तरीके से लेटना है, पैरों को मोड कर रखना है, हलका सा अपनी upper body को उठा दीजे इस तरीके से 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, अगर आपको neck pain रहता है, तो आप इस exercise को avoid कर दीजे, ठीक है, पैन रही है, तो जरूर इसको कम से कम 30 से लेकर 40 वार करिएगा, next exercise के लिए आपको क्या करना है, इस तरीके से सबसे पहले लेटना है, अब दोनों पैरों को हम उठा लेंगे, और simple सा आपक ज्यादा effective है, और ज्यादा efforts लगाना चारते हैं, तो थोड़ा सा अपने upper body को ठालीजे, ये कर लिजे, timing लगा कि कम से कम 30 से लेकर 40 से किंड तक करना है, अगर problem होती है, तो फिर इस तरीके से normal करिएगा, नहीं problem है, थोड़ा सा अपने upper body को ठालीजे, ये, कहने का मतलब है 30 से किंड के आपको लगाने है, इसकी 2 से लेकर 3 सेट, अब एक exercise में आपको और बता देती हूँ, देखिए अगर आपके पास समय है, तो इसको भी आप बैट पर लेटे लेटे कर लीजे, पैरों को मोड कर रखा, अब simple सा पैर को सीधा किया, अंदर की तरफ लाई, पैर को 6, 7, 8, 9, 10, मैंने सिर्फ 10 बार बताया है, आपको इसको पूरा 30 से लेकर 40 बार करना है, कम से कम 20 बार एक तरफ से, 20 बार दुसरी तरफ से हो पा रहा, ज़रूरी नहीं है कि मैंने इतनी सारी exercise बताई हैं, तो आपको सभी करना है, अगर आप 3 exercise, 4 exercise कर पा रहे हैं, अगर टाइम के ऊपर, आपकी efforts के ऊपर और आपकी stamina के ऊपर dependent, ठीक है, जितना आप कर सकते हैं, जरूर करें, थोड़ा से अपने कोशिश करें, अपने पुश करने को और मेहनत कर देगो, exercise करने के साथ आपको डाइट का भी ध्यां रखना होगा, डाइट अच्छी लीजे, हेल् डाइट लेते हैं, हेल्दी खाते हैं, फिर आप कोई भी हल्की हल्की भी exercise करते हैं, तो भी आपको हर रोज रजिल्क मिल जाते हैं, तो इसलिए दोनों चीजा ही करना आपको बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है, कोई भी कुश्चन है, कॉमेंट्स में आप मुझे पू नबलकुल मदली